मोस्टली ब्लू लाइन के क्वेश्चंस हैं। चलिए इसका हल करते हैं। C H three C H two B R, इसकी नेमिंग करनी है। अब नेमिंग करने कैसे भाई, इसमें सबसे पहले देखें ग्रुप कौन सा लगा हुआ है, बी आर। बी आर, जब भी B R, bromine, C L, chlorine ये ग्रुप लगे होते हैं तो यह पूरे फॉर्मूले के नाम के आगे अपना नाम लगाते हैं। जैसे B R bromo, C L chloro. मैं एक करके बता देता हूँ आपको कि यहाँ पर जो दे रखा है, <clears throat> यहाँ पर दे रखे हैं आपको दो carbon और carbon carbon के बीच में सिंगल बॉन्ड, carbon carbon के बीच में सिंगल बॉन्ड होने की वजह से यह इथेन <clears throat> के फॉर्मूले को इंडिकेट करता है। Yes, it indicate the formula of ethane, but इसके साथ एक फंक्शनल ग्रुप लगा हुआ है that is B R bromo. हम इसके नाम के आगे लगा देंगे bromo. This is, this is bromo ethane. The formula, इस फॉर्मूले का नाम है ब्रोमो इथेन। अब अगर बात की जाए बी आर की जगह अगर यहाँ पर सी एल होता तो आप नाम क्या देते, बी आर की जगह यहाँ पर सी एल होता तो आप क्या लिखते, आप फॉर्मूला चेंज हो जाता। बी आर इंडिकेट करता है ब्रोमो को और सी एल इंडिकेट, इंडिकेट करेगा क्लोरो को, क्लोरोइथेन, क्लोरोइथेन। इस तरह से क्लोरोइथेन कार्य करता है। अब आगे, आगे बात करते हैं। <clears throat> हमारा अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन, इसके जो बचे हुए दो पार्ट हैं इस क्वेश्चन के, यह क्वेश्चन का आप अपनी एफर्ट से करके देखना, अगर नहीं हो तो मैं आपको बताऊंगा। आप हमारे फेसबुक पेज पर जाके देख सकते हैं, इसका सॉल्यूशन वहाँ मिल जाएगा आपको। बस एक मिनट। अगला क्वेश्चन जो है यह कहता है कि एथेनॉल से एथेनॉइक अम्ल किस प्रकार बनाएंगे। एथेनॉल से एथेनॉइक अम्ल हम किस प्रकार बनाएंगे। दोस्तों एथेनॉल, सबसे पहले आपको दोनों के फॉर्मूले ज्ञात होने चाहिए। क्वेश्चन तो कहता है कि भाई एथेनॉल से बनाना है एथेनॉइक एसिड, एथेनॉल से बनाना हमें एथेनॉइक एसिड। अब सबसे पहले अगर इस तरह के क्वेश्चंस आते हैं तो ये क्वेश्चंस करने के लिए सबसे पहले आपको इनके फॉर्मूले बनाने आने चाहिए कि एथेनॉल क्या होता है, एथेनॉइक एसिड क्या होता है। जब आपको यही नहीं पता होगा कि एथेनॉल क्या है, एथेनॉइक एसिड क्या है, तो आप बनाओगे क्या खाक। तो इसे बनाने के लिए एथेनॉल का फॉर्मूला एथ, एथेन दो carbon लगा दिए दो carbon, ऑल यानी कि अल्कोहल ग्रुप लगा दिया ओ एच। अब इसके स्ट्रक्चर पूरा किया हमने सबका, ये देखो कितना आसान है।
हो गया ना। अगर इसका संक्षिप्त में फॉर्मूला बताएं आपको तो क्या बनेगा, दो carbon है, सी टू एक दो तीन चार पाँच एच पाँच, पाँच हाइड्रोजन बॉन्ड ओ एच। और इथेनॉइक एसिड की बात करते हैं तो इथेनॉइक एसिड में <clears throat> जो फॉर्मूला बनता है इसमें लगा हुआ ओइक ग्रुप। कौन सा ग्रुप लगा हुआ है इसमें दोस्तों, ओइक ग्रुप लगा हुआ है। ओइक ग्रुप कब काम करता है, ओइक ग्रुप काम करता है जब, देखना ध्यान से, बॉन्ड ओइक लगता है कार्बोक्सिलिक ग्रुप के साथ। अगर कार्बोक्सिलिक ग्रुप है तो ओइक किसी के पीछे लगता है, फॉर्मूले के पीछे। तो देखें ओइक ग्रुप, कार्बोक्सिलिक ग्रुप कौन सा होता है, वो होता है bond C double bond O single bond O H, this is the carboxylic group. अब यहाँ पर एथ लगा हुआ है, दो carbon होने चाहिए, एक carbon ये रहा, दूसरा carbon ये रहा, एक दो तीन, इस तरह से ये अपने स्ट्रक्चर को पूरा करते हैं। यहाँ पर इथेनॉल और इथेनॉइक एसिड दोनों के फॉर्मूले आपको दिख रहे हैं किस तरह से हैं। सी एच थ्री, इसको मैं शॉर्ट फॉर्म में लिख देता हूँ, C H three C double O H, दोनों के फॉर्मूले आप अपनी स्क्रीन के सामने देख रहे हैं। अब बात आती है कि मुझे इथेनॉल से बनाना है इथेनॉइक, इथेनॉल से बनाना है मुझे इथेनॉइक, ये किस प्रकार से बनेगा। सबसे पहले हम देख रहे हैं दोनों में डिफरेंस किस चीज़ का है। C two H five, C two H five O H, दो carbon इसमें, दो carbon इसमें, एक carbon ये रहा, दूसरा carbon ये रहा, दो carbon इसमें भी हैं, हाइड्रोजन इसमें पाँच हैं, हाइड्रोजन इसमें तीन हाइड्रोजन यहाँ, चौथा हाइड्रोजन यहाँ, इसमें है चार हाइड्रोजन। तो इसका मतलब अगर आपको इथेनॉल को इथेनॉइक एसिड में बदलना है तो मोस्टली आपको क्या करना पड़ेगा, एक तो आपको इसमें से निकालना पड़ेगा हाइड्रोजन और ऐड करनी पड़ेगी आपको इसमें oxygen, removal of hydrogen addition of oxygen. तो इसके लिए आप क्या करोगे, इसके लिए हम इसमें ऑक्सीजन को ऐड करेंगे। किस प्रकार से, देखना जरा, C two H five O H जमा ओ टू, हमने इसमें ऑक्सीजन को ऐड कर दिया है। ऑक्सीजन के ऐड होने की वजह से आप देखेंगे स्ट्रक्चर में किस प्रकार का भिन्नता आएगी। सबसे पहले मैं यहाँ लिख देता हूँ C H three C double O H as by product water इसमें निकलता है। अब मैं समझाता हूँ कि ये फॉर्मूला वर्क कैसे करा, आपने इसे कन्वर्ट किस तरह से किया, क्योंकि ये चीज़ें जो हैं आपके आगे भी काम आएंगे अगर आप केमिस्ट्री लेते हो। देखिए ज़रा ध्यान से देखना आगे, ये चीज़ तो आपने समझ ली होंगी फ़िलहाल। दोस्तों हमारा जो अगला क्वेश्चन है वह है इथेनॉइक अम्ल का स्ट्रक्चर ड्रॉ करना है। तो ये बड़ा आसान है, आपको just write down the name of the formula ethanoic अम्ल। सबसे पहले तो इसे हम इथेनोइक एसिड भी कहते हैं। और आपको <coughs> सबसे पहले देखना है कि इसमें कौन सा फंक्शनल ग्रुप लगा हुआ, इसमें लगा हुआ ओइक फंक्शनल ग्रुप। तो ओइक फंक्शनल ग्रुप का फॉर्मूला क्या होता है? ओइक फंक्शनल ग्रुप का फॉर्मूला होता है C double O H. This is the oic functional group. और दूसरी बात यहाँ पर दिया गया एथ, एथ का मतलब कितने carbon? टू carbon. एक carbon तो ऑलरेडी है यहाँ पर, आप एक carbon और लगा दीजिए। इस carbon, ये क्योंकि ये तो फंक्शनल ग्रुप है, इसके सभी बॉन्ड फुलफिल हैं ऑलरेडी। इस carbon के आपको चार बॉन्ड फिल करने पड़ेंगे, आप यहाँ पर तीन एच लगा दीजिए। अगर आपको देखना है कि सी डबल एच को मैं ओपन करके आपको दिखा दिखा देता हूँ कि किस तरह से है। H bond C bond H bond H bond C, एक तो इस पर डबल बॉन्ड होता है और एक इस पर सिंगल बॉन्ड ओ एच होता है। This is the carboxylic group, this is the carboxylic group. इसको और एक्सपेंड करके मैं आपको दिखा देता हूँ। Bond C double bond O single bond O single bond H, और यहाँ पर जैसा कि हमने सीखा है उस तरह से ड्रॉ कर दीजिए। ये है इसका फुल्ली एक्सपेंडेड फॉर्म, किसकी? आपके इथेनोइक एसिड की। एसिड ये ओइक लगा क्योंकि इसमें लग रहा था कौन सा ग्रुप, इसमें लग रहा था ये वाला ग्रुप। ये कौन सा ग्रुप है? C double O H group जो है यह है आपका carboxylic group, carboxylic functional group आपका ये ग्रुप है। चलो अब आगे बात करते हैं। अगला इसमें दे रखा है आपका क्वेश्चन में कि ब्रोमोपेंटेन का स्ट्रक्चर ड्रॉ करना है, तो ये समझ में आ गया होगा आपको। अब बात करते हैं अपने अगले स्ट्रक्चर की, जो है हमारा ब्रोमोपेंटेन। ये ब्रोमोपेंटेन सबसे पहले राइट डाउन समझना बहुत ज़रूरी है। क्वेश्चन ही अपने आप बताने लग जाते हैं कि इनका जवाब क्या है, बस नज़रिया होना चाहिए देखने का, फिर क्वेश्चन खुद ही बताएगा अपना जवाब। ब्रोमोपेंटेन, ब्रोमो इंडिकेट करता है बी आर ब्रोमीन को, पेंटेन का फॉर्मूला तो आपको पता ही है। पेंटेन का फॉर्मूला होता है, मैं दोनों आपको बता देता हूँ किस तरह से लगेंगे। बी आर हो गया, ब्रोमोपेंटेन का फॉर्मूला होता है C five H twelve, C five H twelve. Now सबसे पहले हम सी फाइव एच ट्वेल्व का स्ट्रक्चर बना देते, बना देते हैं। इसमें एक दो तीन चार और ये पाँच, पाँच carbon लगा दिए, एक दो तीन, एक दो, एक दो, एक दो, एक दो और ये एक। अब यहाँ पर सभी तरफ तो हमें एच एच लगा देना, बस एक अपना फंक्शनल ग्रुप, किसी भी एच को हटाकर आप अपना एक फंक्शनल ग्रुप लगा दें, that is B R, और हर बॉन्ड पर आपको एक एच लगा देना है। इस तरह से आपको हर बॉन्ड पर एक एच लगा देना है।
तो फॉर्मूला निकल के सामने क्या आया? फॉर्मूला निकल के आता है सामने सी फाइव एच। अब ट्वेल्व तो रहे ही नहीं इसमें, क्योंकि एक एच हटा दिया हमने, उसकी जगह क्या लगा दिया? बी आर, यानी कि ब्रोमीन लगा दिया गया है। एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह, एच इलेवन है और एक बी आर लगा हुआ है जो कि फंक्शनल ग्रुप है। ये फॉर्मूला है किसका आपका? ये फॉर्मूला है आपका ब्रोमोपेंटेन का। आपको समझ में आ गया होगा कि ब्रोमोपेंटेन किस प्रकार से ड्रॉ होता है। चलिए अब आगे थर्ड जो पूछते हैं, ये पूछते हैं ब्यूटेनॉन का स्ट्रक्चर ड्रॉ करना हमें। ब्यूटेनॉन, ब्यूटेनॉन का स्ट्रक्चर किस प्रकार से ड्रॉ होगा? बहुत अच्छा है और इजी है। ब्यूटेनॉन जो ये नॉन लग, ऑन लगता है ना, on, O N E, on जो लगता है इसको, वैसे तो ये ओ एन ई वन होता है, बट हम इसको ऑन कहते हैं क्योंकि कीटोन ग्रुप का, क्योंकि ये ketone group, ketone functional group का फॉर्मूला है। अब कीटोन ग्रुप कौन सा होता है, आप जरा सबसे इसको बनाते समय आप एक बात याद रखना, सबसे पहले हमें लिखना है functional group, ketone functional group को हमें लिखना है। तो कीटोन फंक्शनल ग्रुप क्या होता है आप देख लें पहले, bond C bond double bond O, ये है आपका कीटोन फंक्शनल ग्रुप। इसके दोनों साइड आपको carbon ऐड करने हैं। अब ब्यूट का, ब्यूट दे रखा है, ब्यूट का मतलब पहले बता रखा है मैंने, ब्यूट का मतलब चार carbon, ब्यूट का मतलब चार carbon. अब सी एक, दो सी, तीन सी और ये हो गए चार सी। और अब बस जैसे हम हमेशा करते हैं कि carbon के चार बॉन्ड पूरे होने चाहिए, तो यहाँ पर भी carbon के चार बॉन्ड पूरे होंगे, एक दो तीन और एक दो तीन चार, इसके चार पूरे हैं, एक दो हैं इसके पास, दो और लगा देते हैं, ये लो, एक इसके पास है तो इसे तीन लगाने पड़ेंगे इसमें। इस तरह से ये स्ट्रक्चर पूरा होता है। फॉर्मूला अगर इसका देखा जाए तो क्या बनेगा, आप देख रहे हैं यहाँ पर है सी टू एक दो तीन चार पाँच एच फाइव सी ओ और यहाँ पर है एक दो तीन सी एच थ्री। ये आपका जो फॉर्मूला निकल के आता है, this is the formula of butanone, this is the formula of butanone. It's easy, ये बहुत इजी है। अब आगे आता है हेक्सेनल। हेक्सेनल, अब हेक्सेनल का स्ट्रक्चर भी ऐसे ही है, आप चाहें तो इससे वीडियो को पॉज करके अपने आप बनाएं और चेक करें। फिर हेक्सेनल, हेक्सेनल, हेक्सेनल कैसे बनेगा, आपने देखा इसके पीछे हेक्सेन के पीछे लगा हुआ है ए एल। ए एल का मतलब कौन सा फंक्शनल ग्रुप, ए एल का मतलब होता है aldehyde functional group, aldehyde functional group लगा हुआ है एच ई एक्स हेक्सेन के साथ।
अब जैसे हम हमेशा करते हैं, सबसे पहले लिखेंगे फंक्शनल ग्रुप। ये फंक्शनल ग्रुप है C H O, C single bond H double bond O. This is the formula of aldehyde. अब हमेशा की तरह यहाँ पर हम लगाते थे <clears throat> हेक्सेन का छः carbon हमें चाहिए थे, एक carbon है, एक दो तीन चार पाँच और ये छः, छः carbon हमने लिख दिए एक साथ। अब सबके हमें बॉन्ड पूरे करने पड़ेंगे। carbon पर इस पर तो चार बॉन्ड ऑलरेडी हैं, एक दो तीन चार इस पर ऑलरेडी हैं, तो यहाँ पर दो हैं तो इसके दो और देने पड़ेंगे हमें। ये देखिए दो हैं तो यहाँ पर दो और देने पड़ेंगे। ये देखिए आप, यहाँ दो हैं तो यहाँ दो और देने पड़ेंगे। इस तरह से हम पूरा करते हैं अपना स्ट्रक्चर। इस तरह से हमारा ये एक स्ट्रक्चर पूरा होता है। और फॉर्मूले की बात करें तो फॉर्मूला क्या निकल के आएगा, फॉर्मूला निकल के आएगा एक दो तीन चार पाँच सी फाइव, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ नौ दस ग्यारह H eleven C H O. ये इसका फॉर्मूला है। This is the formula of hexanal, this is the formula of hexanal. अब चलिए हम अगले क्वेश्चन पे बढ़ते हैं। ये क्वेश्चन हमारा ख़त्म हो गया है। अगला क्वेश्चन है हमारा कि हमें वही नामांकन करना है, नाम देने हैं इनको कि कौन सा फॉर्मूला क्या है। तो नामिंग, नेमिंग इसके अपोजिट है। जैसे हम नेमिंग से फॉर्मूले बना रहे थे वैसे ही अब फॉर्मूले से हमें नेमिंग देनी है। नेमिंग कैसे करेंगे? नेमिंग के लिए <clears throat> जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो दे रखा है C H E, C H three bond C H two bond B R. याद रखें ये जो क्वेश्चन हम कर रहे हैं ये सभी क्वेश्चंस NCERT book के ब्लू लाइन क्वेश्चंस हम पहले कर रहे हैं, उसके बाद करेंगे एक्सरसाइज के क्वेश्चंस। तो इसमें मोस्टली ब्लू लाइन के क्वेश्चन आपको मिलेंगे।